जै स्री कृष्णा आज शुक्रवार के दिल आईए सुनते हैं शुक्रदेव की यह कथा पुरारों के अनुसार ब्रह्माजी के मानस पुत्र भ्रिगूरिशी का विवा प्रजापती दच की कन्या ख्याती से हुआ जिससे धाता बिधाता दो पुत्र वश्री नाम की कन्या का जन्म हुआ भागवत पुरार के अनुसार भ्रिगूरिशी के कभी नाम के पुत्र भी हुए जो कालांतर में शुक्राचार्य नाम से प्रसिद्ध हुए महरसी अंगीरा के पुत्र जीव यानी गुरू तथा महरसी भ्रिगू के पुत्र कभी यानी शुक्र समकालिन थे यग्योपवीत शंचकार के बाद दोनों रिशियों की सहमती से अंगीरा ने दोनों बालकों की सिच्छा का दाईत्व लिया कभी महरसी अंगीरा के पास ही रहकर अंगीरा नंदन जीव के साथ ही बिद्याध्यन करने लगा आरंभ में तो सब सामाने रहा पर बाद में अंगीरा अपने पुत्र जीव की रच्छा की ओर बिसीस ध्यान देने लगे वह कभी की उपेच्छा करने लगे कभी ने उस भेद भावपूर बियोहार को जानकर अंगीरा से अध्यन के बीच में ही छोड़कर जाने की अनुमती लेली और गौतमरिसी के पास पहुचे गौतमरिसी ने कभी की संपूर कथा सुनकर उसे महादेव की सरण में जाने का उपदेश दिया महर्शी गौतम के उपदेशा अनुसार कभी ने गोदावरी के टटपर सिव की कठिन अराधना की इस्तुती वह अराधना से प्रसन होकर महादेव ने कभी को देवों को भी दुरलग मृत संजिवनी नामक बिद्या प्रदान की तथा कहा की जिस मृत ब्यक्ती पर तुम इसका प्रियोग करोगे वह जीवीत हो जाएगा साथी ग्रहत्व प्रदान करते हुए भग्वान सिव ने कहा की आकास में तुम्हारा तेज सब नचत्रों से अधिखोगा तुम्हारे उदित होने पर ही विवाह आदी शुबकार्य आरंब किये जाएंगे अपनी विद्या से पूजी थोकर भ्रीगुनंदन शुक्र दैतियों के गुरुपत पर नियुक्त हुए जिन अंगीरारिसी ने उनके साथ उपेच्छा पुड़ बेवहार किया था उनहीं के पौत्र जीव पुत्र कंच को शंजिरने विद्या देने में शुक्र ने किंचित भी संकोज नहीं किया शुक्राचार कभी या भार्गव के नाम से प्रसिद्ध थे इनको शुक्र नाम कैसे और कब मिला इस विशय में वामन पुरार में कहा गया है दानवराग अंधकासूर और महादीर के मध्य घोर युध चल रहा था अंधक के प्रमुक्से नानी युध में मारे गए पर भार्गव ने अपनी संजीवनी विद्या से उन्हें पुनर जीवीत कर दिया पुनर जीवीत होकर कुजंभ आदि दैत्य फिर से युध करने लगे इस पर नंदी आदि गड महादीर से कहने लगे कि जिन दैत्यों को हम मार गिराते हैं उन्हें दैत्य गुरु संजीवनी विद्या से पुनर जीवीत कर देते हैं ऐसे में हमारे बलपवरुस का क्या महत्व है यह सुनकर महादेव ने दैत्य गुरु को अपने मुक से निगल कर उदरस्त कर लिया उदर में जाकर कभी ने संकर की इस्तुती आरंभ कर दी जिससे प्रशन होकर सीवने उनको बाहर निकालने की अनुमती दी भारगव स्रेष्ट एक दिव्यवस्तक महादेव के उदर में ही बिचरते रहे पर कोई छोर न मिलने पर पुनह शिव इस्तुती करने लगे बार बार प्रार्धना करने पर भगवान संकरने हंस्तर कहा की मेरे उदर में होने के कारण तुम मेरे पुत्र हो गए हो अतह मेरे सिस्र से बाहर आ जाओ आर्शी समस्चराचर जगत में तुम सुक्र के नाम से ही जाने जाओगे शुक्रत्व पाकर भारगव भगवान संकर के सिस्र से निकल आए और दैत्य सेना की योद प्रस्थान किये तब से कभी सुक्राचार्य के नाम से बिख्यात हुए जोतिस सास्त्र में शुक्र का कारण भी शुक्रग्रह को ही माना जाता है शुक्र के जोतिस में खास महत्व के कारण ही कुंडली के आकलन के दवरान इसकी इस्थिती पर बिसीस ध्यान दिया जाता है शुक्र का मानव जीवन पर अत्यधिक प्रभाव माना गया है ऐसे में जोतिस के जानकारों का कहना है कि शुक्रही वह ग्रह है जो यह बताता है कि किस ब्यक्ति के जीवन में कितना सुख, प्रेम वह शंपन्नता आएगी जोतिस की अमसार शुक्र ग्रही व्यक्ति के भावतिक, सारिरिक और बैवाहिक शुखों का आधार है इस ग्रह को दो रासियों क्रमसह, बिशब और तुला रासी का श्वामित्व प्राप्त है जबकि यह देव गुरु ब्रिहस्पती की रासी मीन में उच्च माना गया है वहीं ग्रहों की राजकुमार बुध की रासी कन्या में यह नीचिस्थिती में माना जाता है बुध और सनी ग्रहों से मित्रता रखने वाले शुक्र की शूर्य और चंद्रमा से सत्रुतता मानी गई है जोतिस के मुताबि शुक्र ग्रह का कुंडली के लगनभाव में होना जातक को रूप रंग से बेहत सुन्दर वा आकरसक बताता है वहीं ऐसा जातक सुभाव से मृदुभासी होने के साथ ही कला में रूची रखता हो इसके लामा शुक्र का कुंडली में मजबूत इस्थिती में होना जातक के प्रेम वववाहिक जीवन को शुक्मई बनाता है ऐसे में यह एको जहां पती पतनी के बीच प्रेम की भावना को बढ़ाता है